नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant मेघालय के मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में हुए शामिल। मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा के शपथ ग्रहण समारोह में cm Hemant सोरेन शामिल हुए। उन्होंने कोनराड संगमा को दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने पर बधाई दी। बता दें, मेघालय में कोनराड संगमा ने लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। मेघालय राजभवन में मंगलवार को एक भव्य शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत देश के कई गणमान्य नेता शामिल हुए। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए हैं। मेघालय के राजभवन में राज्यपाल फागू चौहान ने कोनराड संगमा को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। उनके साथ नौ अन्य लोग ने मंत्री पद की शपथ ली। बता दें कि न्यू एनपीपी की दूसरी बार मेघालय में सरकार बनी है। कोनराड संगमा के शपथ ग्रहण में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी शामिल हुए हैं। मौसम विभाग ने होली विशेष मौसम पूर्वानुमान बुलेटिन जारी कर यह जानकारी दी है कि 8 मार्च को Jharkhand में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की वर्षा हो सकती है। वहीं राजधानी Ranchi में आंशिक बादल छाए रहेंगे। मेघ गर्जन के साथ हल्के दर्ज की वर्षा की संभावना है। मौसम विभाग ने जो चेतावनी जारी की है, उसमें कहा गया है कि 8 और 9 मार्च को Jharkhand राज्य में कहीं कहीं गर्जन वज्रपात के साथ तेज सतही हवा चलेगी। हवा की अधिकतम गति 30 से 40 किलोमीटर के बीच रहने का अनुमान है। वहीं 10 मार्च को राज्य के पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं गर्जन वज्रपात के साथ तेज हवा चलेगी। 8 से 10 मार्च तक के लिए मौसम केंद्र Ranchi ने येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में मिले कोरोना के दो मरीज। Jharkhand में कोरोना का खतरा अभी टाला नहीं है। ताज़ा मामला जमशेदपुर का है। बता दें, यहाँ दो कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। संक्रमित मरीजों में से एक महिला है, जबकि दूसरा पुरुष। पुरुष मरीज तिरासी वर्ष का है और टेलको का रहने वाला है। वहीं अड़तीस वर्षीय महिला परसुडीह की रहने वाली है। बता दें, जमशेदपुर में दो लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि होने के पश्चात सर्विस लाइन टीम की सक्रियता बढ़ गई है। टीम अलर्ट पर है। बताया जाता है कि दोनों मरीज किसी अन्य बीमारी के इलाज के लिए टाटा मोटर्स अस्पताल में भर्ती हुए थे, लेकिन रूटीन जांच के दौरान दोनों पॉजिटिव पाए गए। फरवरी माह में भी कोरोना के दो मरीज मिले थे। नियोजन नीति में संशोधन के बाद रोजगार के खुले द्वार। Jharkhand के विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी है। बता दें, जेएसएससी ने पूर्व में जिन प्रतियोगिता परीक्षाओं को रद्द की थी, उसके लिए राज्य में नए सिरे से नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। यह निर्णय नियोजन नीति में संशोधन के बाद लिया गया। नियोजन नीति में संशोधन के बाद एक बार फिर राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने वाली है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा रद्द की गई परीक्षाएं एक बार फिर नए सिरे से आयोजित की जाएगी। जेएसएससी विज्ञापन निकालकर नए सिरे से आवेदन मांगने की तैयारी में जुट गई है। जानकारी के मुताबिक 20 मार्च के बाद आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, जिसके लिए विज्ञापन प्रक्रिया प्रकाशित की जाएगी। बता दें, Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021, Jharkhand डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के लिए भी विज्ञापन जारी किया जाएगा।
Jharkhand में शुरू होने वाली है बोर्ड की परीक्षाएँ। 14 मार्च से मैट्रिक इंटर की परीक्षा शुरू होने वाली है। इसकी तैयारी को लेकर उपायुक्त संदीप सिंह ने शिक्षा पदाधिकारी, सभी परीक्षा केंद्र अधीक्षकों, प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचलाधिकारी, थाना प्रभारियों आदि के साथ बैठक की। बता दें, धनबाद जिला शिक्षा पदाधिकारी भूतनाथ राजवार ने बताया है कि जिले में मैट्रिक परीक्षा के परीक्षार्थियों की संख्या अट्ठाईस हज़ार सात सौ चौरानवे है, जबकि इंटर परीक्षा के परीक्षार्थियों की संख्या छब्बीस हज़ार तीन सौ चौंतीस है। जिले में मैट्रिक परीक्षा को लेकर कुल 103 केंद्र एवं इंटर परीक्षा के लिए अट्ठासी केंद्र बनाए गए। प्रश्न पत्रों एवं उत्तर पुस्तिकाओं ओएमआर सीट को रखने के लिए संबंधित प्रखंड के राष्ट्रीयकृत बैंक एवं कोषागार को चिन्हित किया गया है। केंद्र सरकार का युवाओं को होली गिफ्ट, तिरपन सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती। केंद्र सरकार ने युवाओं को होली का गिफ्ट दिया है। केंद्र सरकार ने विभिन्न मंत्रालयों, विभाग, निदेशालयों आदि में कुल पाँच हज़ार से अधिक सरकारी नौकरियों के लिए भर्ती अधिसूचना कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी की गई। आयोग द्वारा सोमवार 6 मार्च 2023 को जारी एसएससी सिलेक्शन पोस्ट फ़ेज़ ग्यारह भर्ती 2023 अधिसूचना के मुताबिक दसवीं, बारहवीं और स्नातक उत्तीर्ण युवाओं के लिए तिरपन सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती के लिए चयन प्रक्रिया का आयोजन किया जाना है। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया भी 6 मार्च से ही शुरू हो गई है और उम्मीदवार 27 मार्च 2023 तक ऑनलाइन मोड में अप्लाई कर सकते हैं। Ranchi के लोग पाँच दिन में गटक गए ग्यारह पॉइंट चार दो करोड़ की शराब। उत्पाद विभाग के आंकड़ों के मुताबिक पिछले पाँच दिनों में उनहत्तर पॉइंट सात दो करोड़ की शराब बेची जा चुकी है। सात मार्च तक इस राशि में पैंतीस करोड़ रुपए से अधिक का इजाफा संभावित है। बता दें, पिछले पाँच दिनों में सबसे अधिक ग्यारह पॉइंट चार दो करोड़ रुपए की शराब Ranchi में बिकी है। वहीं छः पॉइंट जीरो पाँच करोड़ रुपए बिक्री के साथ धनबाद दूसरे व पाँच पॉइंट जीरो सात करोड़ की शराब बेचकर हजारीबाग जिला तीसरे स्थान पर है। इसके बाद देवघर, गिरिडीह, पलामू, बोकारो और जमशेदपुर का नंबर आता है। इन सभी जिलों में तीन करोड़ रुपए से अधिक की शराब पिछले पाँच दिनों में बेची जा चुकी है। होली के मौके पर राज्य में सबसे ज़्यादा शराब की बिक्री राजधानी में ही होती है। गत वर्ष होली के पूर्व केवल दो दिनों में Ranchi की शराब दुकानों में तेरह हजार पाँच सौ बोतल बेची गई थी। उत्पाद विभाग के आंकड़ों के मुताबिक होली पर होने वाली शराब की खपत में बारह हजार बोतलों के साथ धनबाद दूसरे स्थान पर था। होली बाद महँगी हो सकती है बिजली। पेट्रोल डीजल की महँगाई बाद अब बिजली की दरें भी बढ़ने की तैयारी की जा रही है। होली के बाद Jharkhand के लोगों को बिजली के तेज झटके लग सकते हैं। बता दें, राज्य में बिजली की दरें बढ़ाए जाने की तैयारी चल रही है। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने बिजली की कीमतों में बीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी का प्रस्ताव राज्य विद्युत नियामक आयोग के समक्ष जमा किया है। आयोग ने इस प्रस्ताव का अध्ययन कर लिया है और इसी महीने के आखिरी तक इसे लेकर विभिन्न प्रमंडलों में जन सुनवाई का आयोजन किया जाएगा। जन सुनवाई की प्रक्रिया पूरी होने के बाद आयोग नई दरों का अंतिम निर्धारण करेगा।
अब मजदूरों पर नहीं होगा हमला। हाल के दिनों में तमिलनाडु और बिहारी मजदूर सुर्खियों में हैं। तमिलनाडु और बिहार दोनों राज्यों में तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के साथ कथित मारपीट का मामला छाया हुआ है। इस बीच खबर है कि तमिलनाडु सरकार ने सोमवार को अतिथि श्रमिकों को आश्वस्त करने के प्रयास को आगे बढ़ाते हुए जिले में हेड काउंट शुरू करने का फैसला किया है। इसके साथ ही राज्य में श्रमिकों के लिए हिंदी भाषी अधिकारियों द्वारा संचालित हेल्पलाइन स्थापित करने का निर्णय लिया गया। बता दें, टीओआई की एक रिपोर्ट के अनुसार हालाँकि उत्तर की ओर जाने वाली ट्रेनों में होली के लिए घर जाने वाले श्रमिकों पर स्थानीय लोगों द्वारा हमलों के फेक वीडियो से मजदूरों के परिवार के लोग अभी भी घबराए हुए हैं। श्रम कल्याण और कौशल विकास मंत्री सीवी गणेशन ने त्रिची में कहा है कि जिला प्रशासन और पुलिस अन्य राज्यों के श्रमिकों के साथ विशेष रूप से इडोर, त्रिपुर, कोयम्बटूर और नीलगिरी में बातचीत कर रही है। होली को लेकर पुलिस ने की मॉक ड्रिल। होली के दौरान हुड़दंगियों पर नियंत्रण को पुलिस ने मंगलवार को पुलिस केंद्र में मॉक ड्रिल किया है। इसका नेतृत्व सार्जेंट मेयर अवधेश कुमार ने किया। इस दौरान उपद्रव और समाज विरोधी नारेबाजी कर रहे लोगों को नियंत्रण करने का पूर्वाभ्यास किया गया। पूर्वाभ्यास में पत्थरबाजी कर रहे लोगों को पहले माइकिंग कर समझाया गया। जब उपद्रवी नहीं माने तो लाठी चार्ज का अभ्यास किया गया। साथ ही आँसू गैस छोड़ भीड़ को तितर बितर करने का अभ्यास भी किया गया। इस संबंध में मेजर ने बताया है कि होली के दौरान यदि कहीं कोई उपद्रव या अप्रिय घटना होती है तो पुलिस इससे कैसे निपटेगी, इसका अभ्यास किया गया। पुलिस कर्मियों को इसका प्रशिक्षण भी दिया गया है। इधर होली के दौरान शांति व्यवस्था को लेकर पुलिस ने ग्रामीण क्षेत्र में फ्लैग मार्च किया है। इससे लोगों को शांतिपूर्ण त्यौहार मनाने का संदेश दिया। एसपी एचपी जनार्दन ने कहा है कि होली को लेकर पुलिस पूरी तरह से चौकस है। संवेदनशील जगहों पर विशेष नजर रखी पुलिस व दंडाधिकारी की तैनाती की गई है। धन्यवाद।